हेलो दोस्तों, तो उत्तर पाठशाला में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम डिस्कस करेंगे quiz थ्री के रिजल्ट के बारे में और साथ ही उसके सभी क्वेश्चंस और उनके आंसर्स। तो देखिए, चैंपियंस ऑफ द वीक में पिछले बार के रिजल्ट के बाद इस बार जो हमारा टॉपिक रहा था वो था India, उसकी फिजिकल कंडीशंस और India के भाग। तो जब हमने इस पर quiz किया तो इसका फाइनल रिजल्ट है Priyanka Bhatt is the winner of the quiz three. और आपको बता दें कि प्रियंका भट्ट इससे पहले quiz वन की भी विनर रह चुकी हैं। यह हमारे ग्रुप से काफ़ी पहले से जुड़ी हुई हैं और पिथौरागढ़ से हैं। तो बहुत सारी बधाइयाँ आपको और आपके भविष्य के लिए शुभकामनाएँ। और आपको प्राइज़ में हाई स्कूल इंग्लिश ग्रामर की बुक या फिर ऑक्सफोर्ड इंग्लिश ग्रामर या विजन आईएएस क्लासरूम के स्टडी मटेरियल बिल्कुल फ्री में प्रदान किए जाएंगे। तो आपको बहुत बहुत बधाइयाँ। तो चलिए देखते हैं quiz के पूछे गए प्रश्न और उनके उत्तर। पहला प्रश्न है, भारत की स्थलीय सीमा कितनी है? जी हाँ, लैंड बाउंड्री India की कितनी है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही है। अब देखिए, जो हमारी मेन लैंड बाउंड्री है, मुख्य भूमि सीमा, वो है छः हजार एक सौ किलोमीटर। अब अगर हम द्वीप समूह को मिला दें और उसके बाद तटीय सीमा देखें तो वो है सात हजार पाँच सौ सोलह किलोमीटर। और अगर भारत की कुल सीमा की बात की जाए तो वो है बाईस हजार सात सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है पंद्रह हजार दो सौ। देखिए, कौन सा राज्य सबसे बड़ी सीमा रेखा बनाता है? वैसे आपको पता होगा पश्चिम बंगाल एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा में काफी बड़ी सीमा रेखा बनाता है। पीओके को मिला दिया जाए, जी हाँ, पाक अधिकृत कश्मीर को अगर मिला दिया जाए और अक्साई चिन को मिला दिया जाए तो जम्मू कश्मीर सबसे बड़ी सीमा रेखा बनाएगा। लेकिन इस प्रश्न के हिसाब से अगर हम बात करें तो गुजरात राज्य हमारी सबसे बड़ी सीमा रेखा बनाता है, जो कि है बारह सौ चौदह किलोमीटर की। यह सबसे बड़ी सीमा रेखा है और गुजरात अपने विशेष शेप या स्ट्रक्चर की वजह से इतनी बड़ी सीमा रेखा बना पाता है। चलिए शुरू करते हैं तीसरा क्वेश्चन, भारत व पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा क्या कहलाती है? ये एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है और आपको पता है इसका सही उत्तर है रेड क्लिफ लाइन। ये लाइन 1947 में मानी गई थी। रेड क्लिफ लाइन भारत और पाकिस्तान के बीच है। अब देखिए डूरंड लाइन, ये आपको पता होगा, ये मेनली पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच है, क्योंकि ये लाइन जो है 1893 में मान ली गई थी।
तो डूरंड लाइन मेनली पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच है, मगर जो छोटा सा बॉर्डर कश्मीर में India और पाकिस्तान बांग्लादेश अफगानिस्तान का लगता है, उसे भी हम कहते हैं डूरंड लाइन। डूरंड लाइन भारत व अफगानिस्तान के बीच भी है। मैकमोहन आपको पता है, ये लाइन है भारत और चीन के बीच में। देखिए 1914 में जो शिमला कॉन्फ्रेंस हुई थी उसके अंदर इसको माना गया था। तो जो मैकमोहन लाइन है वो है भारत और चीन के बीच में। अब जो लाइन ऑफ कंट्रोल है ये होती है no man's land between India and Pakistan. तो ये नो मैंस लैंड है India और पाकिस्तान के बीच में। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है रेड क्लिफ लाइन। देखिए निम्न में से कौन नेपाल राज्य से सीमा नहीं बनाता है? अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा सोचने वाला है क्योंकि इसमें से आपको ढूंढना है जो नहीं बनाता है। देखिए उत्तर प्रदेश, जी हाँ उत्तर प्रदेश बनाता है, बिहार, बिहार भी बनाता है, पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल भी बनाता है। अब हिमाचल प्रदेश, तो हमारा सही उत्तर है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश नेपाल राज्य से सीमा नहीं बनाता है। इसके अलावा सिक्किम और uttarakhand, ये दो राज्य भी नेपाल से सीमा बनाते हैं। अब जो हमारा हिमाचल प्रदेश है, तो हिमाचल प्रदेश चीन के साथ सीमा बनाता है। हिमाचल प्रदेश चीन के साथ सीमा बनाता है। अगला क्वेश्चन है, 10 डिग्री चैनल स्थित है। तो देखिए 10 डिग्री चैनल है छोटा अंडमान व कार निकोबार के बीच में। जी हाँ, 10 डिग्री चैनल है छोटा अंडमान व कार निकोबार के बीच में। अच्छा देखिए मिनिकॉय और मालदीव, तो मिनिकॉय और मालदीव के बीच में है 8 डिग्री चैनल। मिनिकॉय और लक्षद्वीप के बीच में है 9 डिग्री चैनल। अब देखिए छोटा निकोबार व ग्रेट निकोबार, इसके बीच के चैनल को कहा जाता है सेंट जॉर्ज चैनल। तो आपको याद रखना है मिनिकॉय और मालदीव के बीच है 8 डिग्री, मिनिकॉय और लक्षद्वीप के बीच है 9 डिग्री, छोटा अंडमान व कार निकोबार के बीच है 10 डिग्री और छोटा निकोबार व ग्रेट निकोबार के बीच है सेंट जॉर्ज चैनल। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला देखते हैं, जेलेपला दर्रा कहाँ है? तो आपको अब यहाँ पे थोड़ा सा दर्रों के बारे में जानकारी होनी चाहिए कि जेलेपला जो दर्रा है वो कहाँ है। देखिए जेलेपला और नाथुला ये दोनों दर्रे आते हैं सिक्किम में। तो जेलेपला और नाथुला ये दोनों दर्रे हैं सिक्किम में। अभी देखिए अरुणाचल प्रदेश है, तो अरुणाचल प्रदेश के दो दर्रे हैं यांगयाप और दीफू। यांगयाप और दीफू। देखिए हिमाचल प्रदेश के दर्रे हैं बारालाचा देखिए बारालाचा और शिपकिला। और जम्मू कश्मीर में बहुत सारे दर्रे हैं, बनिहाल, बोरजिल, काराकोरम, जोजिला, पीर पंजाल, ये सारे हैं जम्मू कश्मीर में। तो एक बार सीक्वेंस में आप देखेंगे, सिक्किम जेलेपला नाथुला, अरुणाचल प्रदेश यांगयाप दीफू, हिमाचल बारालाचा और शिपकिला, जम्मू कश्मीर बनिहाल, जोजिला, काराकोरम, पीर पंजाल और बोरजिल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है सिक्किम। फिर देखिए गारो खासी जयंतिया किसका भाग है? देखिए गारो, खासी और जयंतिया ये तीनों मेघालय की पहाड़ियां हैं। गारो, खासी और जयंतिया ये तीनों मेघालय की पहाड़ियां हैं और ये दक्कन पठार का भाग है और ये दक्कन पठार का भाग है। अब देखिए गारो, खासी और जयंतिया ये नाम इन पर्वत की एरी तलहटी में या इन पर्वतों में रहने वाली विशेष जनजातियों की वजह से जानी जाती है। गारो जनजाति, खासी जनजाति और जयंतिया जनजाति ये मेघालय की जनजातियां हैं। इन्हीं के नाम पे इन पहाड़ियों का नाम है। अब आपने सुना होगा मेघालय के मासिनराम में सर्वाधिक वर्षा होती है, तो उस वर्षा का रीजन भी यही तीन पहाड़ियां हैं। देखिए गारो, खासी और जयंतिया। तो जब मानसून आता है तो जब मानसून आता है तो वो क्या करता है, इन पहाड़ों से टकराता है और यहीं घूमते रहता है, जिस वजह से यहाँ सर्वाधिक बारिश होती है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर था दक्कन पठार का। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत का सर्वोच्च शिखर है। काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है, खासकर एसएससी के लिए बहुत ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन है। इसका सही जवाब है अन्नाईमुडी। अन्नाईमुडी दक्षिण भारत का सर्वोच्च शिखर है, जिसकी ऊंचाई है दो हज़ार छः सौ पचानवे मीटर और ये है अन्नामलाई पर्वत पर। अन्नामलाई पर्वत पर अन्नाईमुडी सबसे ऊंचा शिखर है। जैसे हिमालय पर्वत पर एवरेस्ट सबसे ऊंचा शिखर है, उसी तरह अन्नामलाई पर्वत पर अन्नाईमुडी सबसे ऊंचा शिखर है। अब देखिए लुशाई, तो लुशाई हिल्स जो है ये मिजोरम में है। पटकाई बुन ये अरुणाचल व नागालैंड में है। और नामचा बरुआ के बारे में आपने सुना होगा, ब्रह्मपुत्र नदी जहां से मुड़ती है वहां पे है नामचा बरुआ, ये है अरुणाचल प्रदेश के पास। फिर देखिए, देखिए ये है प्रायद्वीपीय भारत। तो अगर हम बात करें यहाँ तो देखिए मुंबई से गोवा तक, यानी कि ये वाला भाग, ये कहलाता है कोंकण, ये भाग कहलाता है कन्नड़ और ये भाग कहलाता है मालाबार। कोंकण, कन्नड़, मालाबार। अब देखिए कृष्णा व कावेरी के बीच का ये वाला भाग कहलाता है कोरोमंडल, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही है और ये भाग कहलाता है उत्तरी सरकार। तो यहां तक आपको क्लियर होगा। अब चलिए देखते हैं इस प्रश्न के उत्तर के बारे में। तो देखिए कृष्णा व कावेरी के बीच का भाग है कोरोमंडल और इसी कोरोमंडल पे है चेन्नई, जहां से भारत में औसत समुद्र तल नापा जाता है। औसत समुद्र तल को कोरोमंडल से नापा जाता है। फिर देखिए uttarakhand में पर्यटन मंत्री का कार्यभार किसके पास है? तो इस प्रश्न का उत्तर आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। ये एक कॉमन क्वेश्चन है और uttarakhand में लगभग सभी को पता भी होना चाहिए। तो पर्यटन मंत्रालय में मंत्री पद का कार्यभार कौन संभाल रहा है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो ये थे सभी 10 महत्वपूर्ण प्रश्न जिनके बारे में हमने विस्तृत चर्चा की है। अगर आप हमारे ऑनलाइन व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप अपना नाम और अपने एग्ज़ाम जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं उसे भेज सकते हैं। और आपको अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, जिससे कि आपको हर रोज़ की करंट अफेयर्स और बाकी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो बहुत बहुत धन्यवाद।